आज हम बनाएँगे गाजर मूली हरी मिर्च का बहुत ही तीखा चटपटा अचार, जो कि हम मार्केट में देखते हैं ना, वही कलर, वही टेक्सचर और स्वाद भी बिल्कुल मार्केट वाला। तो बस इस तरीके के डब्बे आप मार्केट से मत लाइएगा, घर में हम हेल्दी तरीके से अचार बनाएँगे जो कि नुकसान भी नहीं करेगा। बहुत ही बढ़िया अचार बना करके तैयार करेंगे।
हेलो फ्रेंड्स, आपकी कामनी एक बार फिर हाजिर है आपके लिए एकदम नई रेसिपी लेकर के। तो फ्रेंड्स, आप सभी से मेरा निवेदन है कि अगर आपको मेरी वीडियो ज़रा भी पसंद आती हो तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और मेरे वीडियो को एक लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए बिना देरी किए हुए करते हैं फटाफट से शुरू।
तो यहाँ पे सबसे पहले अचार बनाने के लिए मैंने दो गाजर, दो मूली और आठ से दस हरी मिर्च ली हैं। क्वांटिटी आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमें इन्हें मूली और गाजर मिर्च को धो करके जो है अच्छे से सुखा लेना है। धूप में मत सुखाइएगा, धो करके रख दीजिएगा। एक से दो घंटे बाद ये अपने आप सूख जाएँगे, फिर हमें इन्हें छील करके तैयार करना, यानी कि तुरंत से धो करके नहीं बनाना है, इस बात का ध्यान रखिए। तो ये जो हम अचार बना रहे हैं ना, ये instant अचार है जिसे हम बिना धूप के बनाएँगे। बिल्कुल भी आपको इसे धूप में रखने की ज़रूरत नहीं है, ताज़ा बना करके ताज़ा ही खा सकते हैं, खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो चलिए इस तरीके से हम एक छीलने की हेल्प से मूली को छील लेंगे और बहुत इजीली इस तरीके से छिल जाती हैं। तो सेम प्रोसेस उसी तरीके से हमें गाजर के आगे पीछे का पार्ट कट कर लेना है। गाजर को भी हमें इस तरीके से छील लेना है। तो बस इसी तरीके से हमने सारी चीज़ों को छील लेना है, सिर्फ मिर्च की हमें डंडियों को हटाना है। आगे मैं बताऊंगी कैसे हमें इन्हें कट करना है। तो सबसे पहले हम सभी चीज़ों को छील लेते हैं। तो देखिए छीलने के बाद कितनी बढ़िया लाल गाजर निकल आई है। तो लीजिए भाई, इसे कट कैसे करना है, जैसे मार्केट में मिलता है उसी अंदाज में आज मैं कट भी कर रही हूँ, ताकि बिल्कुल वही वाला आपको टेक्सचर जो है दिखाई दे जो कि हम मार्केट से लाते हैं। तो बस इस तरीके से हमें जो है गाजर को चार पार्ट में या पांच पार्ट में डिवाइड कर लीजिए और लंबा लंबा कट कर लीजिएगा। तो इसी तरीके से लीजिए हमने सारी गाजर को कट किया है। देख सकते हैं आप, जो इसके पीसीस है ना, ज़्यादा मोटे भी नहीं करने हैं, ज़्यादा पतले भी नहीं करनी है। तो चलिए इसी तरीके से हम मूली को भी कट कर लेते हैं।
तो लीजिए, हमने इसे तीन पार्ट में इस तरीके से डिवाइड किया और पतले पतले इसके स्लाइसेस हमें कट कर लेने हैं। बहुत इजीली ये कट हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स, एक बात मैं और बता दूँ, यहाँ पर आपको गाजर और मूली ताज़ी लेनी है, यानी क्रंची वाली। अगर थोड़ी बहुत भी लूज़ ले रहे हैं ना तो वो क्रंच नहीं रहता है अचार खाने में। तो यहाँ पे ताज़ा लाइए और ता, ताज़ा ही अचार डालिए। तो हरी मिर्च भी हमारी काफ़ी क्रंची है। तो बस मिर्च के पीछे के डंडी को हटाना है और इसे भी हम दो पार्ट में डिवाइड कर लेंगे ताकि जो मसाला है ना मिर्च के अंदर अच्छे से भर जाए, तभी तो खाने में बहुत ही बढ़िया ये लगेगा। तो फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी लगता है, घर में instant बन जाता है पाँच से दस मिनट में ये अचार। और सबसे बढ़िया बात, आप इसे तुरंत खा सकते हैं। तो लीजिए, सारी चीज़ें हमने इस तरीके से कट कर ली है, तैयारी हो गई है। आगे अब देख लेते हैं मसाले। तो एक पैन में मैंने एक बड़ा चम्मच साबुत धनिया लेना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बड़ा चम्मच है, साथ में उसी चम्मच से नाप करके आधा चम्मच सौंफ ले रही हूँ और एक चम्मच बड़ा भर के यहाँ पे मैंने जो है काली वाली सरसों ली है, पीली हो ले सकते हैं। एक मैरून कलर की आती है जिसे राई बोलते हैं, महीन वाली, वो भी आप ले सकते हैं। थोड़े से मेथी के दाना और एक चौथाई चम्मच जीरा लिया है, साथ में सात आठ काली मिर्च ले रही हूँ। ये पूरी तरीके से ऑप्शनल है, लेकिन डाल देंगे तो टेस्ट अच्छा आएगा। और इन मसालों को हमें बढ़िया से भून लेना है। इतना ज़्यादा भी मत भूनिएगा कि इनका जो है कलर चेंज हो जाए, सिर्फ हल्के से ये क्रिस्पी और क्रंची हो जाए, क्योंकि जो इनमें रखे रखे मॉइस्चर आता है ना सर्दियों में, तो बस मॉइस्चर भी दूर हो जाए और जब हम इसे पीसें तो बढ़िया से पिस जाए। और हल्की सी जब हम इसे रोस्ट कर लेते हैं ना तो ये मसाले अपना फ्लेवर छोड़ते हैं, खुशबू भी बहुत ही भीनी भीनी आती है। तो चलिए अब ये अच्छे से रोस्ट हो गया, गैस को करते हैं बंद और इन्हें हम कम्प्लीटली होने देते हैं ठंडा। तो जब ये अच्छे से ठंडे हो जाएँगे तब एक लेंगे मिक्सी ग्राइंडर जार और इन खुशबूदार मसालों को हमें इसमें ऐड कर देना है और फटाफट से हमें इसे दरदरा पीस लेना है, एकदम बारीक मत पीसिएगा। तो लीजिए, मैंने इसे दरदरा पीसा है, मैं आपको दिखा देती हूँ कि किस तरीके से हमें पीसना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, एकदम दरदरा पाउडर हमने पीसा है, महीन मत कीजिएगा। दरदरा पीसने से जो अचार है ना बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। तो चलिए, मसाला तैयार है और अब हम निकाल लेते हैं एक इसे मिक्सिंग बाउल में। और इस तरीके से आप जो है ना मसाला बना ले, आप इन्हें भरवा सब्जी में भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे मैं अभी आपको बताने वाली हूँ। तो यहाँ पे मैंने ली है कलौंजी। तो कलौंजी को ना ही भूना जाता है ना ही पीसा जाता है। तो इसी स्टेज पे मैंने कलौंजी ऐड की है। कुछ लोग इसे मंगरेल या मंगरेला भी बोलते हैं। तो यहाँ पे थोड़ी सी कलौंजी ज़रूर डालिएगा, इससे टेस्ट अचार में बहुत ही बढ़िया आता है।
साथ में यहाँ पे मैंने एक चम्मच भर के काश्मीरी लाल मिर्च ली है, सिर्फ कलर के लिए डाल रही हूँ, तीखी बिल्कुल नहीं होती है। और आधा चम्मच से भी कम थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल रही हूँ। इन सभी चीज़ों को बढ़िया से मिक्स करेंगे। फ्रेंड्स, धनिया हम यहाँ पे सूखा मैंने पीसा है ना, तो स्किप किया। अगर आपके पास सूखा धनिया ना हो तो आप पीसा धनिया इस स्टेज पे ऐड कर सकते हैं। और लीजिए भाई, ये मसाला हमारा तैयार है। इस तरीके से आप करेले में भी मसाला भर सकते हैं, बैगन, तुरई वगैरह में भी इस मसाले को यूज़ कर सकते हैं, बहुत ही बढ़िया लगता है। अब यहाँ पे हमने लेना है सरसों का तेल और सीधे हमें कढ़ाई में यहाँ पे तेल को डाल देना है। सरसों का तेल अचार वगैरह में बहुत ही बढ़िया लगता है, यहाँ तक कि अचार में सरसों का तेल ही डाला जाता है। अब तेल जब धुआँ इस तरीके से छोड़ दे, अच्छे से तेल का कच्चापन हमें निकाल लेना है। इसके बाद गैस को कर देंगे बंद। जब गैस सॉरी तेल हल्का ठंडा हो जाएगा तब यहाँ पे हमें हींग डालनी है। तो तेल बहुत अच्छा गर्म करके धुआँ निकाल दीजिएगा, जिससे तेल की झरप निकल जाए। और इसके बाद हमने इसमें हींग डाली है, साथ में हम ये जो है muli, gajar और हरी मिर्च भी ऐड कर देंगे। तो तेल इतना गर्म है, आप देख सकते हैं, इतने में ही ये बढ़िया से सॉफ्ट हो जाएँगी। गैस हमें दोबारा से चालू नहीं करनी है, बस तेल जितना गर्म है ना उसी में ही हमें ये सब ऐड करके अच्छे से मिक्स कर लेना है। इससे क्या होगा ना, हल्की सी जो तेल है ना गर्म होगा तो तेल अच्छे से इन्हें थोड़ा बहुत पका देगा, यानी कि लगभग ये चार या पाँच परसेंट पक जाएँगी। इससे ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं पकाना है। और देखिए तेल इतना गर्म है कि अच्छे से इसमें मैं मिक्स कर रही हूँ तो ये गर्म है अचार, और गरम गरम में ही हमें ये मसाला ऐड कर देना है। तो मैंने जिस हिसाब से गाजर, मूली और मिर्च ली है उसी हिसाब से मैंने मसाला पीसा था। अगर आप ज़्यादा मसाला बना रहे हैं तो आप यहाँ पे मसाला थोड़ा थोड़ा करके ऐड कीजिएगा, ज़्यादा मसाला नहीं डालना है, सिर्फ इतना डालना है कि अचार अच्छे से मसाले से कोटेड हो जाए। बस इतना ही यहाँ पे ऐड करना है, क्योंकि फ्रेंड्स ये instant अचार है ना, तो इसे instant ही हमें ख़त्म करना होता है, तो ज़्यादा मसाले वगैरह बिल्कुल मत ऐड कीजिएगा। चलिए अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो इसमें हींग का फ्लेवर बहुत ही अच्छा लगता है। तो सभी चीज़ों को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब हम इसमें नमक डालेंगे। तो नमक हमें इसी स्टेज पे इसमें ऐड करना है। तो पहले हम अच्छे से मसाले को मिक्स कर लेंगे, इसके बाद नमक ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने सफ़ेद वाला नमक ही यूज़ किया है, क्योंकि काला नमक आज मेरे घर ख़त्म हो गया था। आप थोड़ा सा काला नमक और थोड़ा सा वाइट नमक ही डालिएगा, लेकिन नमक की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा रखिएगा, क्योंकि अचार वगैरह में नमक थोड़ा ज़्यादा ही अच्छा लगता है। और नमक डाल करके अच्छे से मिक्स कर लिया है।
और लीजिए, ये हमारा instant अचार खाने के लिए बिल्कुल तैयार है। तो बस इसे हम हल्का ठंडा होने देंगे, फिर मैं आपको बताती हूँ इसे हमें स्टोर कैसे करना है। तो सबसे पहले हम इसे ठंडा हो जाने देते हैं। और लीजिए, ये अचार हमारा कम्प्लीटली हो गया है ठंडा। और ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही बढ़िया कलरफुल बन करके तैयार हुआ है। लग रहा है ना जैसे हम मार्केट से लाते हैं और बहुत ही टेस्टी है, खाने में बहुत ही क्रिस्पी है। तो इसे हमें सबसे पहले इसमें डालना है वाइट विनेगर, ताकि इसकी जो सेल्फ लाइफ है वो थोड़ी सी बढ़ जाए और ये प्रिजर्वेटिव का भी काम करता है। साथ में जो विनेगर का टेस्ट है ना, इसमें थोड़ा सा खट्टापन भी लाएगा, ख़राब बिल्कुल नहीं होगा अचार। तो जब ये कम्प्लीटली ठंडा हो जाए तो आपको क्या करना है, दो टेबल स्पून के करीब यहाँ पे वाइट विनेगर ले लेना है। अगर आपके पास वाइट विनेगर नहीं है तो आप जो नॉर्मल गन्ने का विनेगर होता है ना, वो भी डाल सकते हैं। कोई भी विनेगर हो चलेगा। विनेगर डाल करके अच्छे से हमें mix करना है। इससे हल्की सी खटास भी आएगी, साथ में ये हम स्टोर करेंगे ना तो काफ़ी लॉन्ग टाइम तक चलेगा, बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। तो लीजिए भाई, चटपटा तीखा अचार बन करके तैयार है। तो इसे स्टोर कैसे करना है ये भी समझ लीजिए। एक कांच का जार ले लीजिएगा, जिसे अच्छे से धो करके धूप में सुखा लीजिएगा और बस इस तरीके से हमें अचार को भर देना है। तो फ्रेंड्स, यकीन मानिए इतना ज़्यादा टेस्टी अचार बन करके तैयार होता है। सबसे बढ़िया बात है कि आप इसे पाँच से दस मिनट में instant रख सकते हैं और तुरंत खा भी सकते हैं। कोई भी इस अचार को आपको ज़रूरत नहीं है कि आप पहले गाजर, मूली, हरी मिर्च को धूप में सुखाएँ। अचार रखने के बाद भी हमें काफ़ी दिन के लिए धूप में रखना होता है, लेकिन इस अचार को instant बनाइए, instant खाइए। तो भाई ये अचार बन करके बिल्कुल तैयार है। आप देख सकते हैं बिल्कुल मार्केट स्टाइल बना है, रंगत भी आप देख सकते हैं, काफ़ी बढ़िया ये लगता है। तो चलिए भाई, दाल चावल के साथ में ये अचार बहुत ही बढ़िया लगता है मुझे स्पेशली। तो है ना फ्रेंड्स, कितना बढ़िया हमारा अचार रख करके तैयार हुआ है। तो फ्रेंड्स, I hope आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा होगा और ये नया अचार रखने का तरीका इंस्टेंटली वाला आपको ज़रूर पसंद आया हो। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, अगर अच्छा नहीं लग रहा हो तो डिसलाइक भी कर सकते हैं, लेकिन कर ज़रूर दीजिएगा, जिससे हमें ये पता चल जाता है कि मेरी रेसिपी आपको कैसी लगती है और मैं आपके लिए और ज़्यादा मेहनत कर सकती हूँ और बेटर करने के लिए। तो चलिए भाई, इस तरीके से आप भी instant वाला अचार फटाफट से बनाइए, खाइए, एंजॉय करिए और कैसा बना मुझे कमेंट्स करके बिल्कुल बताना मत भूलिएगा। बहुत ही टेस्टी बनता है। देखिए है ना कितना बढ़िया आ गया ना वही मार्केट वाला, जैसे हम डब्बा लेकर के आते हैं बस उसी टेक्सचर का। लेकिन मार्केट से जो डब्बा लाते हैं ना, काफ़ी अनहेल्दी होते हैं, पता नहीं वो क्या क्या डालते हैं। तो बिल्कुल शुद्ध तरीके से घर के ही मसालों से instant वाला ये अचार बना करके देखिए, गारंटी से कहती हूँ बिल्कुल मार्केट से लाना भूल जाएँगे। तो चलिए भाई, ये अचार की रेसिपी अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ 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 मुझे सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा। और मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, बाय एंड टेक केयर।